सुहाना आंखें बंद करके बैठी थी कि उसका फ़ोन रिंग होता है। वो अपने बैग से फ़ोन निकाल के देखती हैं तो ये ऋतु का कॉल था। सुहाना कॉल पिक करती है तो ऋतु उससे बोलती है, कहाँ रहती हो? सुहाना, क्या हुआ? ऋतु, यार कब से मैसेज कर रही हूँ, एक भी मैसेज देखा नहीं तुमने, रिप्लाई तो बहुत दूर की बात है। सुहाना, सॉरी वो फ़ोन बैग में था इसलिए ध्यान नहीं गया, तू बोल क्या काम था जो इतनी परेशान है? ऋतु, परेशान नहीं हूँ, हैप्पी हूँ। सुहाना, ओके तो क्या मैडम बताने का कष्ट करेगी कि क्यों हैप्पी है? ऋतु चहकते हुए बोली, मैंने घर पर बात की मेरे और शिव के बारे में, मेरी फैमिली मान गई। सुहाना, बहुत अच्छी बात है, तो आगे का क्या सोचा है? ऋतु, सोचना क्या है, अभी तो अपनी स्टडी पर ध्यान देना है, फिर जॉब पर, उसके बाद सोचेंगे कि कब शादी करनी है। सुहाना, गुड। ऋतु, तो इसी खुशी में हम सभी लोग कॉलेज के पास वाले होटल में पार्टी कर रहे हैं और तुझे भी आना है। सुहाना, पर मैं कैसे आऊंगी? ऋतु, वैसे तो पैरों से ही सब आते हैं, पर अगर तू हाथ से भी चल के आएगी तो भी चलेगा। सुहाना, तुझे पता है मैं क्या बोलना चाहती हूँ? ऋतु, हाँ, इसलिए ही दिन में पार्टी रखी है ताकि तुझे आने जाने में प्रॉब्लम ना हो। और हाँ, अब कोई बहाना नहीं सुनना मुझे, कल मिलते हैं, ओके बाय। इतना बोल के ऋतु फ़ोन रख देती है। तब तक ड्राइवर भी आ गया था। थोड़ी देर में सुहाना घर पहुंच जाती है। समर अभी तक घर नहीं आया था। सुहाना अपने रूम में चली जाती है। वो डिनर के लिए समर का वेट करती है, पर समर अभी भी घर नहीं आया था। सुहाना को अकेले खाना खाने का मन नहीं हो रहा था, तो वो बिना खाना खाए झील के पास जाके बैठ जाती है। समर जब घर आता है तो बहुत रात हो चुकी थी। वो सबसे पहले सुहाना के रूम में जाता है, पर सुहाना वहाँ पर नहीं थी। वो तुरंत झील के पास जाता है तो वहाँ पर सुहाना घास पर लेटी सो रही थी। समर उसके पास जाता है और उसको गोद में उठा के अंदर ले जाने लगता है, पर तब तक सुहाना की नींद खुल जाती है। जब वो अपनी आंखें खोलती है तो वो समर के फेस को अपने सामने पाती है। सुहाना समर को देख के बोलती है, आपका बाय। समर, अभी थोड़ी देर पहले। सुहाना, ओके मुझे नीचे उतारिए, मैं खुद चल सकती हूँ। समर उसको नीचे नहीं उतरता और उससे पूछता है कि तुमने खाना खाया? सुहाना अपनी नज़रें नीचे कर लेती है तो समर समझ जाता है कि सुहाना ने खाना नहीं खाया। समर सुहाना को घर के अंदर ले जाता है और उसको नीचे उतारते हुए बोलता है, तुम खाना लगाओ, मैं बस पाँच मिनट में आता हूँ। सुहाना, मैं सोने जा रही हूँ, आप अपने लिए खुद खाना निकाल लेना। समर, मुझे अकेले खाना नहीं खाना है तो अच्छे बच्चे की तरफ मेरे साथ खाना खाओ, ओके मैं अभी आता हूँ। इतना बोल के समर अपने रूम की तरफ चला जाता है और सुहाना डाइनिंग एरिया में आ जाती है।
जब तक सुहाना खाना निकालती है तब तक समर भी आ जाता है। दोनों साथ में बैठ के डिनर करते हैं। सुहाना ज़्यादा खाना नहीं खाती है क्योंकि उसकी भूख खत्म हो चुकी थी, इसलिए वो जल्दी से डिनर फिनिश करके अपने रूम में चली जाती है। समर भी अपना डिनर फिनिश करके अपने रूम में चला जाता है। मॉर्निंग में समर और सुहाना साथ में बैठ के ब्रेकफास्ट कर रहे थे कि वहाँ पर सारा आ जाती है। सारा सुहाना के पास जाके उसको हग करती है और बगल वाली चेयर पर बैठ जाती है और बोलती है, बाबी मुझे भी भूख लगी है, मुझे भी नाश्ता दो ना। सुहाना उसको नाश्ता सर्व करती है। तो समर सारा से बोलता है, आज सुबह सुबह यहाँ? सारा मुंह बनाते हुए बोली, क्यों ये मेरा घर नहीं है क्या? जो टाइम देख के आओ, वैसे भी मैं आपसे बात नहीं कर रही हूँ तो आप भी मुझसे बात मत करो। समर, क्या हुआ तुमको, क्यों गुस्सा है मेरी गुड़िया? सारा समर को देखते हुए बोलती है, आप ना गुड़िया बोल के मेरा गुस्सा कम करने की कोशिश मत करो। सुहाना दोनों की बातें सुन के मुस्कुरा रही थी। समर, अच्छा तो फिर कैसे कम होगा तुम्हारा गुस्सा, ये भी तो बता दो। सारा, सच्ची मैं जो बोलूँगी आप मान जाओगे? समर, हाँ पर ये तुम्हारी बात पर डिपेंड करता है। सारा, आज मैं पूरा दिन बाबी के साथ रहना चाहती हूँ, पिछली बार आपने मुझे भागा दिया था। समर, ओके, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सारा सुहाना की तरफ देख के बोलती है, बाबी आज हम लोग घूमने चलेंगे, ओके तुम आज ऑफिस मत जाओ। सारा को नहीं पता था कि सुहाना अब ऑफिस नहीं जाती। सुहाना सारा की बात पर थोड़ा सा घबरा जाती है, क्योंकि अगर वो सारा के साथ घर के बाहर गई तो सारा उससे मेकअप का कारण पूछेगी। सुहाना सारा से बहाना बनाते हुए बोली, आज मुझे मेरी दोस्त से मिलने जाना है, तो हम लोग फिर कभी चलेंगे। सारा खुश होते हुए बोले, रे ये तो और भी अच्छी बात है, एक काम करते हैं, आप ना अपने दोस्तों को मॉल में बुला लो, पहले हम लोग शॉपिंग करेंगे फिर आपके दोस्तों से मिल लेंगे। सुहाना उसको फिर मना करने की कोशिश करती है, पर सारा उससे बोलती है, क्या हुआ बर्बी, तुम मुझे अपने दोस्तों से नहीं मिलवाना चाहती हो क्या? सारा ने ये सब मासूम सा फेस बना के बोला था। सुहाना को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे अब। वो सारा का दिल नहीं दुखाना चाहती थी। समर जो अभी तक चुपचाप बैठा था वो सुहाना से बोलता है, जाओ रेडी होकर आओ, मैं तुम दोनों को मॉल छोड़ देता हूँ। सुहाना तुरंत हैरानी से समर को देखने लगती है। समर उसको जाने का इशारा करता है तो सुहाना वहाँ से अपने रूम में चली जाती है। सुहाना रूम में इधर उधर घूमने लगती है और अपने आप से बोलती है, वैसे तो मेरे बिना बोले सब समझ जाते हैं, पर आज खुद मुझे इतनी बड़ी प्रॉब्लम में फंसा दिया। तभी सुहाना के रूम में सारा आती है। सारा सुहाना से बोलती है, बाबी तुमने अभी तक मेकअप क्यों नहीं किया? जल्दी से मेकअप से फेस कवर करो वरना हम लोगों को लेट हो जाएगा। सुहाना सारा को हैरानी से देखने लगती है तो सारा सुहाना से बोलती है, क्या हुआ बाबी, ऐसे क्यों देख रही हूँ? भाई ने मुझे सब बता दिया है, तुम्हारी सेफ्टी के लिए भाई ने तुमको ऐसा करने को बोला है, क्योंकि तुम भाई के साथ रहती हो ना, भाई मेरे साथ भी ऐसा ही करते हैं, वो मुझे भी कभी किसी के सामने नहीं लेकर जाते हैं। सुहाना नॉर्मल होती है और कपड़े लेने के लिए अलमारी की तरफ जाने लगती है। तभी उसकी नज़र गेट से टेक लिए खड़े समर पर जाती है, जो सुहाना को देख के स्माइल कर रहा था। सुहाना भी स्माइल कर देती है और रेडी होने के लिए बाथरूम में चली जाती है। थोड़ी देर में सभी मॉल के लिए निकल जाते हैं। सुहाना ने पहले ही रितु से मैसेज से बात कर ली थी। रितु भी मॉल आने के लिए रेडी हो गई थी। समर सुहाना और सारा को मॉल पर छोड़ता है और वहां से जाने लगता है। तभी उसके पास ऋषभ का कॉल आता है। ऋषभ, कहाँ है तू? मुझे तुमसे उस लड़की के बारे में जरूरी बात करनी है। समर, तुम अभी कहाँ हो? ऋषभ, मैं अभी हॉस्पिटल से निकल रहा हूँ। समर, ओके, मैं तेरे हॉस्पिटल के पास वाले मॉल में ही हूँ, तू इधर ही आ जा। ऋषभ होके बोल के कॉल कट कर देता है। सारा ने खूब सारी शॉपिंग की थी। उसने सुहाना को भी कुछ लेने को बोला पर सुहाना ने मना कर दिया था। सारा सुहाना से बोली, बाबी अब मुझे भूख लग रही है, तुम्हारे दोस्त कब तक आएंगे? सुहाना, वो लोग आते ही होंगे, हम लोग जब तक फूड हब चलते हैं वहीं पर वो भी आ जाएंगे। सारा ओके बोलती है और दोनों फूड हब चले जाते हैं। समर और ऋषभ भी वहीं बैठे बातें कर रहे थे। सारा और सुहाना दूसरे कोने में बैठ जाती है। समर ने उनको देख लिया था पर सुहाना ने समर को नहीं देखा था। थोड़ी देर में रितु, शिव और हर्ष सभी वहां पर आ जाते हैं। रितु सुहाना को हग करते हुए बोली, यार कितने टाइम बाद हम लोग मिल रहे हैं ना, जब से तूने ऑफिस ज्वाइन किया है तब से तो बस फोन पर ही बात हो पाती है। सुहाना मुस्कुरा देती है तो रितु सारा की तरफ देख के बोलती है, ये कौन है? सारा जल्दी से बोलती है, मैं सारा, बाबी की डांस स्टूडेंट। सुहाना सारा को देखती है तो सारा आंख मार देती है। सुहाना तुरंत समझ जाती है कि समर ने ही सारा को सब समझा के भेजा है। सभी बैठ के बातें करने लगते हैं। हर्ष की नज़रें तो सारा से हट ही नहीं रही थी। शिव और सुहाना बातें करने में लगे थे, तब तक उनका ऑर्डर किया हुआ पिज्जा भी आ जाता है।
ऋतु और सारा पिज्जा खाने में बिजी हो जाते हैं। उन दोनों को इस टाइम बस पिज्जा दिख रहा था। सारा सुहाना से बोलती है, बाबी पिज्जा खाओ ना, बहुत टेस्टी है। सुहाना भी पिज्जा खाने लगती है। सारा उसको देख के हंसते हुए बोलती है, बाबी तुम्हारे होठों पर चीज लग गया है। सुहाना टिश्यू ढूंढने लगती है मुंह साफ करने के लिए, पर उसको टिश्यू मिलता नहीं है। हर्ष सुहाना के बगल वाली चेयर पर ही बैठा था। वो सुहाना से बोला, लाओ मैं साफ कर देता हूँ। सुहाना उसको मना कर के उसके हाथ से टिश्यू लेती। तब तक हर्ष अपना हाथ सुहाना की तरफ बढ़ा चुका था। सुहाना कुछ बोलने ही वाली थी कि एक उड़ता हुआ कप हर्ष के हाथ पर आके लगा और टिश्यू उसके हाथ से नीचे गिर गया। सभी हैरानी से इधर उधर देखने लगते हैं कि ये हुआ क्या और किसने ऐसा किया। पर वहां पर बहुत से लोग थे। सुहाना हर्ष से पूछती है, तुमको कहीं लगी तो नहीं? हर्षा नामे अपना सिर हिला देता है। दूसरे साइड बैठा ऋषभ समर को हैरानी से आंखें फाड़ के देख रहा था कि अभी उसने किया क्या। समर उससे कुछ नहीं बोलता और अपना फोन निकाल के मैसेज करने लगता है। ऋषभ अभी भी उसको हैरानी से देख रहा था। सुहाना हर्ष से बात ही कर रही थी कि उसका फोन वाइब्रेट हुआ। उसने एक बार इग्नोर कर दिया पर उसका फोन लगातार वाइब्रेट हो रहा था। उसने अपना फोन उठा के देखा तो वो समर का मैसेज था जिसमें लिखा था, अभी मुझे पार्किंग में मिलो, अगर तुम नहीं आई तो मैं तुम्हें यहाँ से उठा के ले जाऊंगा और तुम बहुत अच्छे से जानती हो कि मैं ऐसा कर सकता हूँ। सुहाना गुस्से में अपना फ़ोन बैग में रखती है और सबसे बोलती है, मैं अभी आती हूँ। सारा सुहाना से पूछती है, क्या हुआ बाबी, तुम कहाँ जा रही हूँ? सुहाना मैं अभी आती हूँ इतना बोल के जल्दी से लिफ्ट की तरफ चली जाती है। सुहाना पार्किंग में पहुंच के इधर उधर देखने लगती है, तभी कोई उसका हाथ पकड़ के कार से लगा देता है। सुहाना चौंक जाती है पर अपने सामने समर को देख के शांत हो जाती है। समर उसको एक नज़र देखता है और उसके होठों पर अपने होठ रख देता है। समर सुहाना को किस करने लगता है। सुहाना समर के इस सडन किस की वजह से शौक में थी। जब उसको सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है तब वो समर को अपने आप से दूर करने की कोशिश करने लगती है, पर समर उसको छोड़ने के लिए रेडी नहीं था। सुहाना जोर से समर को धक्का देती है जिससे समर पर कोई असर नहीं पड़ता है, पर वो सुहाना को किस करना बंद कर देता है। सुहाना अपने आप को नॉर्मल करते हुए बोली, ये क्या बदतमीजी है, आप समझते क्या हो मुझे? मैं क्या कोई खिलौना हूँ जिसको आप जब चाहे जो कर सकते हैं? समर सुहाना को ही देख रहा था। वो सुहाना को बाजुओं से पकड़ता है और अपने पास खींच के उसके सिर से सिर लगा के बोलता है, तुम कोई खिलौना नहीं हो, प्यार करता हूँ तुमसे। I love you forever and ever. Suhana जो अभी तक अपने आप को समर से छोड़ने की कोशिश कर रही थी, वो समर की बात सुन के चुपचाप खड़ी हो जाती है।
समर उसको वैसे ही पकड़े हुए आगे बोलता है, तुम्हें कोई और हाथ लगाए मुझे पसंद नहीं। तुम्हें बुरा लगा तो सॉरी। समर इतना बोल के चुप हो जाता है। सुहाना फिर अपने सवालों से लड़ने लगती है कि समर सच में उससे प्यार करता है या फिर उसकी खूबसूरती से, पर इस बार सुहाना अपने दिमाग की नहीं दिल की सुनती है, जो हमेशा समर की केयरिंग की वजह से उसको अट्रैक्ट करता था। सुहाना थोड़ी देर सोचती है, फिर समर के बैक पर अपने हाथ रख देती है। सुहाना के हाथ रखते ही समर अपना सिर दूर करके सुहाना को देखने लगता है, जो अपनी आंखें बंद करके खड़ी थी। सुहाना को देख के समर के फेस पर एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है और वो सुहाना को कश के हग कर लेता है। थोड़ी देर दोनों ऐसे ही रहते हैं। सुहाना को जब अपने बॉडी में पेन फील होता है तब वो समर से बोली, सर मुझे दर्द हो रहा है। समर अपनी पकड़ थोड़ी ढीली कर देता है और उसको गले लगाए हुए ही बोलता है, घर चले तो सुहाना बोलती है, सारा मेरा वेट कर रही होगी, समर मैं ऋषभ को बोल दूंगा, वो सारा को घर ले आएगा। सुहाना कुछ नहीं बोलती तो समर उसका हाथ पकड़ के कार में बैठा के खुद ड्राइविंग सीट पर आके बैठ जाता है। समर आज बहुत खुश था। आज सुहाना ने कोई रिप्लाई नहीं दिया पर वो सुहाना के रिएक्शन से हैप्पी था। वो सुहाना को थोड़ा टाइम देना चाहता था। समर कार स्टार्ट कर देता है। सुहाना विंडो के बाहर देख रही थी, अभी जो हुआ उसके बाद वो समर से नजरें कैसे मिलाए उसको समझ नहीं आ रहा था। वो अपनी फीलिंग को लेकर अभी पूरी तरह शो नहीं थी। समर सब समझ रहा था कि सुहाना के मन में क्या चल रहा है। वो सुहाना को नॉर्मल करने के लिए बोलता है, मैं आज रात को शिमला जा रहा हूँ। सुहाना समर की तरफ देखती है पर कुछ बोलती नहीं है। समर आगे बोलता है, और तुम भी मेरे साथ चल रही हो। सुहाना, मुझे कहीं नहीं जाना। समर पूछ नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ। और हम दोनों के साथ सारा और ऋषभ भी चल रहे हैं। सुहाना थोड़ी देर चुप रहती है और फिर बोलती है, मेरे एग्जाम है इसलिए मैं नहीं चल पाऊंगी, आप लोग चले जाइए। समर, तुम्हारे एग्जाम वन मंथ बाद है और हम लोग वन वीक में वापस आ जाएंगे, तो तुम आराम से अपने एग्जाम की प्रिपरेशन सकती हो। सुहाना फिर कुछ नहीं बोलती है। मॉल में सारा और ऋतु आपस में बातें करने में बिजी थे। शिव ऋतु से बोला, यार ये सुहाना अभी तक नहीं आई। ऋतु रुको मैं कॉल करके पूछती हूँ कि कहाँ रह गई। ऋतु सुहाना को कॉल करती है पर उसका कॉल लगता नहीं है। शिव ऋतु से बोलता है, मुझे कुछ काम है तो मैं चलता हूँ। तो ऋतु उससे बोलती है, मुझे भी घर जल्दी जाना है, पर ये सुहाना का फ़ोन भी नहीं लग रहा है, पता नहीं कहाँ है। हर्ष उन दोनों से बोलता है, तुम दोनों चले जाओ, मैं और सारा सुहाना का वेट कर लेते हैं, वो जब आ जाएगी तो मैं भी चला जाऊंगा।
ऋतु को हर्ष की बात सही लगती है, वो और शिव उन दोनों को बाय बोल के चले जाते हैं। अब बस सारा और हर्ष ही बचे थे। हर्ष मन ही मन बहुत खुश था कि उसको सारा के साथ अकेले समय बिताने का मौका मिला है। उसको सारा एक नज़र में ही पसंद आ गई थी। हर्ष सारा से बात करने की कोशिश कर रहा था, पर सारा को उससे बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो अपने फ़ोन में गेम खेलने में लगी थी। वो बस सुहाना का वेट कर रही थी कि सुहाना आए तो फिर वो इसके साथ घर जाए। तभी वहाँ पर ऋषभ आ जाता है और सारा से बोलता है, चलो। सारा उसकी बात को इग्नोर कर देती है। तो ऋषभ फिर उससे बोलता है, सारा मैंने तुमसे कुछ बोला। सारा फिर भी कोई जवाब नहीं देती। हर्ष जो कभी सारा को देख रहा था और कभी ऋषभ को, वो सारा से पूछता है, क्या तुम इसको जानती हो? सारा बिना ऋषभ की तरफ देखे बोली, नहीं मैं इनको नहीं जानती। सारा की बात सुन के ऋषभ अपनी आंखें छोटी करके सारा को देखने लगता है, पर सारा उस पर कोई ध्यान नहीं देती। तो ऋषभ उसके हाथ से फोन ले लेता है और बोलता है, चुपचाप चलो। सारा ऋषभ को घूर के देखने लगती है। हर्ष अपनी चेयर से खड़े होते हुए ऋषभ से बोला, कौन हो तुम और ये क्या बदतमीजी है? उसने बोला, ना वो तुमको नहीं जानती। ऋषभ हर्ष से बोलता है, तुम अपने से मतलब रखो समझे। और सारा का हाथ पकड़ के उसको खड़ा कर देता है। हर्ष सारा का दूसरा हाथ पकड़ लेता है और सारा से बोलता है, सारा मेरे साथ चलो। ऋषभ हर्ष को घूर के देख रहा था। सारा को जब माहौल कुछ खराब होते समझ आया तो उसने अपना हाथ हर्ष से छोड़ते हुए बोला, मुझे किसी के साथ नहीं आना, मैं खुद जा सकती हूँ। और वो अपना हाथ ऋषभ से भी छुड़ा के वहां से जाने लगती है। ऋषभ हर्ष को खा जाने वाली नजरों से देखता है और फिर सारा के पीछे जाने लगता है। वो सारा के पास पहुंचता तब तक सारा लिफ्ट के अंदर जा चुकी थी। ऋषभ दूसरी लिफ्ट से नीचे जाता है तो सारा बाहर की तरफ जा रही थी। ऋषभ जल्दी से उसके पीछे जाता और उसका हाथ पकड़ लेता है। ऋषभ सारा से बोलता है, क्या हुआ है तुमको, ऐसे क्यों बिहेव कर रही हो? सारा मेरा हाथ छोड़िए, बेकार में आपका तमाशा बन जाएगा मेरे साथ होने से। ऋषभ तुरंत समझ जाता है कि सारा अभी भी उससे उस दिन की बात पर गुस्सा है। सारा अपना हाथ ऋषभ से छुड़ाने लगती है तो ऋषभ उससे बोलता है, उस दिन के लिए सॉरी, मैं तुमको हर्ट नहीं करना चाहता था। सारा हंसते हुए बोलती है, आप क्यों सॉरी बोल रहे हो? आपने कुछ गलत नहीं बोला, जो बोला सही बोला था, बस मुझे समझने में थोड़ी देर हो गई। अभी आप अपने रास्ते और मैं अपने, so please leave my hand. Rishabh Sara को देखते हुए बोला, समर ने मुझे तुमको घर छोड़ने को बोला है, इसलिए मेरे साथ चलो।
सारा, ओके thank you बताने के लिए अब आपका काम हो गया, मैं खुद चली जाऊंगी। ऋषभ, सारा प्लीज़ ये बच्चों जैसे गुस्सा करना बंद करो और मेरे साथ चुपचाप चलो। सारा, आपको हर चीज़ में मैं बच्ची ही दिखती हूँ ना, तो फॉर your kind information मैं 20 साल की हो चुकी हूँ, तो मैं अब कोई बच्ची नहीं हूँ, मैं जो चाहूँ वो कर सकती हूँ। ऋषभ, हाँ अब तुम बड़ी हो गई हो के, तो बड़ी सारा जी मेरे साथ चलिए प्लीज़। ऋषभ ने ये सब क्यूट सा फेस बना के बोला था। सारा कुछ नहीं बोलती तो ऋषभ उसको पार्किंग की तरफ ले जाने लगता है। सारा चुपचाप उसके पीछे चल रही थी। ऋषभ कार के पास पहुंच के सारा को कार में बैठने को बोलता है तो सारा बैक सीट पर बैठने लगती है। ऋषभ उसको देख के बोलता है, आज तुम आगे नहीं बैठोगी क्या? सारा, मैं अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को चोट नहीं पहुंचाना चाहती, मेरे साथ बैठने में आपकी इमेज डाउन हो जाएंगी, तो मैं पीछे ही ठीक हूँ। ऋषभ को सारा का ऐसा बिहेवियर बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, पर वो कुछ कर भी नहीं सकता था, उसने ही सारा को हॉट किया था। ऋषभ फिर सारा से कुछ नहीं बोलता और कार स्टार्ट कर देता है। सारा पीछे बैठे विंडो के बाहर देख रही थी। उसने एक बार भी ऋषभ की तरफ नहीं देखा था, पर आज ऋषभ की नज़रें सारा के ही ऊपर थी। सुहाना और समर घर पहुंच जाते हैं। सुहाना अपने रूम में जाने लगती है तो समर उसको अपने पास खींच लेता है और उसके गाल खींचते हुए बोलता है, अपनी पैकिंग कर लो, तुम्हारे लिए शिमला में एक सरप्राइज है। सुहाना अपनी पलकें झपका देती है तो समर उसके लिप्स पर एक सॉफ्ट किस करता है और वहां से अपने रूम में चला जाता है। सुहाना भी अपने रूम में चली जाती है। ऋषभ और सुहाना भी घर पहुंच जाते हैं। सारा कार से बाहर जाने लगती है तो ऋषभ उससे बोलता है, अपना बैग लेकर आओ, हम लोग शिमला जा रहे हैं। सारा, मुझे आपके साथ कहीं नहीं जाना। ऋषभ, तुम समर के साथ जा रही हूँ। सारा फिर कुछ नहीं बोलती और अपना बैग लेने घर के अंदर चली जाती है। थोड़ी देर में सारा अपना बैग लेकर बाहर आती है तो ऋषभ कार के टेक लेकर खड़ा उसका ही वेट कर रहा था। सारा अपना बैग लेकर कार की डिग्गी की तरफ जाने लगती है तो ऋषभ उसे बोलता है, मैं हेल्प कर देता हूँ बैग रखने में। सारा ऋषभ को बिना देखे बोलती है, मुझे आपकी हेल्प की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अजनबी लोगों की मदद नहीं लेती। ऋषभ सारा का हाथ पकड़ लेता है और बोलता है, सॉरी, मुझे उस दिन तुमसे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी। सारा, सॉरी बोलने से कुछ नहीं होता है, सॉरी फील करने से होता है।
ऋषभ सारा से बोलता है, प्लीज अब ऐसे बिहेव करना बंद करो। सारा, आपको मेरी किसी भी चीज़ से फ़र्क पड़ता भी है और आप ही चाहते थे ना कि मैं आपसे दूर रहूं, तो अब आपको क्या प्रॉब्लम है? ऋषभ सारा की बात का कोई जवाब नहीं देता और उसके हाथ से बैग लेकर कार में रखने लगता है। सारा भी कुछ नहीं बोलती है और कार के अंदर जाके बैठ जाती है। ऋषभ भी कार में आके बैठ जाता है। थोड़ी देर में दोनों समर के घर पर पहुंच जाते हैं। समर हॉल में ही बैठा अपने लैपटॉप में काम कर रहा था। सारा उसके पास आके बोली, भाई आपने पहले क्यों नहीं बताया कि हम लोग शिमला जा रहे हैं? समर सारा से बोलता है, मैंने आज ही प्लान किया, क्यों तुमको अच्छा नहीं लगा? सारा, भाई मुझे बहुत अच्छा लगा, हम लोग कब निकल रहे हैं? समर, थोड़ी ही देर में। सारा, ओके, मैं बाबी को देख के आती हूँ, शायद उसको मेरी हेल्प की ज़रूरत हो। इतना बोल के सारा सुहाना के रूम में चली जाती है। ऋषभ भी समर से बोलता है, मैं भी चलता हूँ, तुझे शिमला में ही मिलूंगा। समर, तो तू हम लोगों के साथ ही क्यों नहीं चलता? ऋषभ, नहीं मुझे वहाँ पहले पहुँचना होगा, उसकी कंडीशन भी तो चेक करनी है। वैसे तुमने सुहाना को बताया कि हम क्यों जा रहे हैं? समर, अभी नहीं, मैं उसका रिएक्शन देखना चाहता हूँ जब वो उसको अपनी आंखों के सामने देखेगी। ऋषभ, ओके। इतना बोल के ऋषभ भी वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर में समर, सारा और सुहाना भी एयरपोर्ट के लिए निकल जाते हैं। सुहाना थोड़ी नर्वस थी कि उसके लिए क्या सरप्राइज होगा वहाँ, ये सोच सोच के। एयरपोर्ट पर पहले से ही प्राइवेट प्लेन रेडी था। सुहाना के लिए सब बहुत नया था, उसने ये सब चीज़ें पहले नहीं देखी थी, इसलिए वो सारा के साथ में ही थी। समर इसलिए ही सारा को अपने साथ लाया था क्योंकि वो जानता था कि सुहाना अभी उससे पूरी तरह फ्रेंडली नहीं हुई है, इसलिए शायद वो अपने मन की बात उससे ना बोल पाए, पर उसके साथ सारा होगी तो उसको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। कुछ घंटों में वो लोग शिमला पहुंच गए थे। जब वो लोग शिमला पहुंचे थे तब तक रात हो चुकी थी। समर ने पहले ही वहां पर बंगला बुक किया हुआ था ताकि सुहाना को कोई प्रॉब्लम ना हो। सारा को बहुत नींद आ रही थी, इसलिए वो अपने लिए रूम सेलेक्ट करके उसमें सोने चली गई। समर और सुहाना भी अपने अपने रूम में चले जाते हैं। रात बहुत हो चुकी थी पर सुहाना की आंखों में बिल्कुल नींद नहीं थी। उसके दिमाग में अभी भी यही था कि क्या सरप्राइज होगा, पर उसको सुबह का वेट तो करना ही पड़ेगा। वो भी अपनी आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगती है। मॉर्निंग में तीनों नाश्ता कर रहे थे, तभी वहाँ ऋषभ आ जाता है। वो समर से बोलता है, सब रेडी हो चलने के लिए। तो सारा समर से पूछती है, भाई हम लोग कहाँ जा रहे हैं?
समर थोड़ा वेट करो, सब पता चल जाएगा। थोड़ी देर में सभी बंगले से निकल जाते हैं। सुहाना की धड़कनें बड़ी हुई थी। थोड़ी देर में उनकी गाड़ी एक आश्रम के बाहर रुकती है तो सारा समर से पूछती है, भाई हम लोग यहाँ क्यों आए हैं? समर सुहाना की तरफ देख के बोला, अंदर चलो पता चल जाएगा। सुहाना समर की बातों से समझ गई थी कि यहीं पर उसका सरप्राइज है। सभी अंदर जाते हैं। ये बहुत बड़ा आश्रम था, यहाँ पर सभी पुराने तरीकों से रहते थे। कुछ लोग दवाइयाँ बना रहे थे तो कुछ लोग यहाँ पर मरीजों की सेवा कर रहे थे। ऋषभ सभी को लेकर एक रूम में जाता है। जैसे ही सुहाना उस रूम में एंटर होती है, उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं, क्योंकि सामने बेड पर दिव्या बैठी सूप पी रही थी। सुहाना को तो अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। दिव्या उसको देख के बोली, वहीं से देखती रहेंगी कि मेरे पास भी आएगी। सुहाना जल्दी से उसके पास जाती है और उसके गले लग के रोने लगती है। ऋषभ ने दिव्या को सब पहले ही बता दिया था। ऋषभ सुहाना के पास आके बोला, भाभी आप ऐसे क्यों रो रहे हो? वो अब बिल्कुल ठीक है, बस उनको थोड़ी एक्सरसाइज की ज़रूरत है, फिर वो चल भी सकती है। सुहाना दिव्या से दूर होती है और समर की तरफ देखने लगती है। आज उसकी नज़रों में समर के लिए प्यार दिखाई दे रहा था। समर स्माइल कर देता है। ऋषभ समर से यही जरूरी बात करने मॉल में आया था कि दिव्या को होश आ गया। समर ने तभी ये प्लान बनाया था कि वो सबसे पहले सुहाना को दिव्या से मिलवाएगा। ऋषभ सुहाना से बोलता है, भाभी आप लोग बातें करो, हम लोग बाहर जाते हैं। सुहाना फिर समर की तरफ देखती है तो समर अपनी पलकें झपका देता है और वो सभी वहां से चले जाते हैं। सबके जाते ही दिव्या सुहाना से बोलती है, ये तुमने अपना क्या हाल बना रखा है? तुम इतनी तो कमजोर नहीं हो कि तुमको मुंह छुपा के रहना पड़े। सुहाना उससे बोलती है, मैंने कभी सोचा नहीं था कि तुमको दोबारा देख पाऊंगी। दिव्या, हाँ तुम्हारे जाने के बाद वो लोग मेरे पीछे आ रहे थे, तभी एक ट्रक ने आके मुझे टक्कर मारी और मैं वहीं पर गिर गई। वो लोग आए और मेरा फेस देखा और मुझे वहीं मरने के लिए छोड़ के चले गए। फिर कुछ गाड़ियां वहां से गुजर रही थी, उन्होंने मुझे हॉस्पिटल पहुंचाया। मैं पिछले एक साल से कोमा में थी। फिर एक दिन समर से लोग आए और मुझे दिल्ली के हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया। मुझ में कुछ इम्प्रूवमेंट हो रहा था, पर मेरी बॉडी रिस्पॉन्स नहीं कर रही थी, इसलिए डॉक्टर ऋषभ मुझे इस आश्रम में ले आए। यहाँ पर आयुर्वेदिक इलाज किया जाता है।
देखो अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सुहाना उसके गाल पर हाथ रखते हुए बोली, सॉरी मेरी वजह से तुझे इतनी तकलीफ हुई। दिव्या सही है, तुमने एक सॉरी से मुझे पराया कर दिया। अगर तू मेरी जगह होती तो मेरी हेल्प के लिए नहीं आती क्या? सुहाना अपनी नज़रें नीचे कर लेती है तो दिव्या उससे बोलती है, तुम समर से प्यार करती हो? तो सुहाना दिव्या को देखने लगती है। दिव्या उससे बोलती है, वो अच्छा इंसान है, तुम उस पर विश्वास कर सकती हो, और अक्षत जीजू भी बोलते थे ना कि सब लोग बुरे नहीं होते, बस हमको सही और गलत इंसान की पहचान होनी चाहिए। सुहाना अपना सिर हाँ में हिला देती है तो दिव्या उससे बोलती है, तो जाओ उसको thank you बोलो। सुहाना स्माइल कर देती है और रूम से बाहर आ जाती है। समर रूम के बाहर ही खड़ा अपने फ़ोन में कुछ कर रहा था। सुहाना उसके पास आती है और उसके होठों पर अपने होठ रख देती है। समर उसके ऐसा करने पर शौक में था, सभी लोग उनको ही देख रहे थे, पर आज सुहाना को किसी से कुछ लेना देना नहीं था। सुहाना उसको किस कर रही थी, पर समर अभी शौक में ही खड़ा था। जब सुहाना उससे दूर होने लगी तब समर उसको पीछे से पकड़ लेता है और उसको डिपली किस करना शुरू कर देता है। समर थोड़ी देर में सुहाना को छोड़ता है तो सुहाना अपना सिर समर के सिर से लगा के बोलती है, thank you Divya को ढूंढने के लिए। मुझे तो पता ही नहीं था कि वो जिंदा भी है कि नहीं। एंड सॉरी, मैंने आपको हमेशा इग्नोर किया। समर कुछ भी नहीं बोल रहा था तो सुहाना ने अपना सिर उससे दूर किया और समर को देखने लगी। समर के फेस पर कोई एक्सप्रेशन नहीं थे। सुहाना को समझ नहीं आ रहा था कि समर को क्या हुआ। फिर उसके दिमाग में आता है कि क्या मैंने सबके सामने किस किया इसलिए ये गुस्सा हो गए मुझसे। सुहाना तुरंत समर से दूर होने लगती है तो समर उसको अपने पास खींच के गले से लगा लेता है और बोलता है, मैं गुस्सा नहीं हूँ, पर मुझे लगा था कि तुम मुझसे अपने दिल की बात बोलोगी, पर तुमने तो सॉरी और thank you में ही मुझे साइड कर दिया। सुहाना के फेस पर स्माइल आ जाती है और वो धीरे से समर के कान में बोलती है, I like you. Suhana की बात सुन के समर की आंखें छोटी हो जाती है और वो सुहाना को अपने आप से दूर करते हुए बोलता है, बस लाइक। सुहाना तुरंत बात को पलटते हुए बोली, हम लोग दिव्या को घर कब तक ले जा सकते हैं? समर सुहाना को घूर के देखता है और उससे बोलता है, जब हम लोग घर चलेंगे तो वो भी हम लोगों के साथ चलेंगी। सुहाना खुश होते हुए बोली, सच्ची। समर अपनी गर्दन हाँ ने हिला देता है तो सुहाना उससे बोलती है, मैं अभी दिव्या को बता के आती हूँ। समर उसको औक बोल देता है तो सुहाना फिर से दिव्या के पास चली जाती है। समर भी अपने फ़ोन में काम करने लगता है।
सारा पूरे आश्रम में घूम रही थी। उसको वहाँ के पुराने सामान देखने में बहुत मजा आ रहा था। वो सबकी फोटो भी निकाल रही थी, तभी उसका ध्यान ऋषभ पर जाता है, जो किसी लड़की को किस कर रहा था। सारा का मुंह गुस्से से लाल हो जाता है। तब तक ऋषभ ने भी सारा को देख लिया था। सारा तुरंत गुस्से में वहां से निकल जाती है। ऋषभ उसको आवाज देता है, पर तब तक सारा वहां से जा चुकी थी। सारा बाहर आती है और अपने लिए कैब करके बंगले के लिए निकल जाती है। ऋषभ ने सारा को गुस्से में जाते हुए देख लिया था, इसलिए वो भी उसके पीछे जाता है। सारा बंगले में पहुंच के अपने रूम में जाती है और सारा सामान फेंकने लगती है। जब ऋषभ उसके रूम में आता है तो उसके रूम का हाल बेहाल हो रखा था। वो सारा को सामान फेंकने से रोकते हुए बोला, ये क्या कर रही हो? ऋषभ को देख के सारा का गुस्सा और बढ़ जाता है। वो ऋषभ को धक्का देते हुए बोली, कौन थी वो लड़की? आप उससे प्यार करते हो इसलिए ही मुझसे दूर भागते हो। उसमें ऐसा क्या है जो मुझ में नहीं है? ऋषभ को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि सारा क्या बोल रही है। वो सारा को शांत कराते हुए बोला, कौन लड़की और तुम क्या बोले जा रही हो? सारा पास में रखा फ्लावर वाज उठा के ऋषभ की तरफ फेंकते हुए बोली, जिसको अभी आप किस कर रहे थे। ऋषभ साइड में हट जाता है तो वो वाज वॉल से जाके टकरा जाता है। ऋषभ एक लंबी सांस लेता है और सारा के हाथों को पकड़ते हुए बोलता है, तुम क्या बोल रही हो? मैं किसी को किस नहीं कर रहा था। सारा अपने हाथ छुड़ाते हुए बोली, कितना झूठ बोलोगे, मैंने अपनी आंखों से देखा आपको उस लड़की को किस करते हुए। ऋषभ कुछ बोलता उससे पहले ही सारा बोली, ओ अब समझ में आया, आपको फिजिकल लव चाहिए इसलिए आप मुझे रिजेक्ट करते रहते हो। ऋषभ की तो आंखें ही हैरानी से फैल जाती है। वो सारा को घूर के देखने लगता है तो सारा बोलती है, मैं उसके लिए भी रेडी हूँ, पर आप। सारा कुछ आगे बोलती उससे पहले ही ऋषभ उसको एक थप्पड़ लगा देता है और चिल्लाते हुए बोलता है, बस बहुत हुआ, मैं कुछ बोल नहीं रहा हूँ तो जो तुम्हारे मन में आएगा तुम वो बोलोगी। सारा रोते हुए बोली, क्या गलत बोला मैंने आप उस लड़की को? सारा अपनी बात कंप्लीट करती उससे पहले ही ऋषभ बोला, चुप, एक और शब्द नहीं। मैं किसी लड़की के साथ नहीं था और ना मैं किसी को किस कर रहा था, समझी? तुमको पता भी है मैं किसके साथ खड़ा था, वो रोजी आंटी थी। उनकी आंख में कुछ चला गया था तो मैं उनकी वही निकलने में हेल्प कर रहा था। तुमने दूर से देखा तो तुमको ऐसा लगा कि मैं किस कर रहा हूँ। हमेशा आंखों देखा सच नहीं होता। ऋषभ इतना बोल के वहां से जाने लगता है।
तो सारा उसका हाथ पकड़ लेती है और बोलती है, सॉरी, पर मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। किसी और के साथ देखा तो गुस्सा आ गया। ऋषभ उससे कुछ नहीं बोलता और अपना हाथ छुड़ाने लगता है तो सारा फिर बोलती है, प्लीज़ माफ़ कर दीजिए ना। ऋषभ कुछ नहीं बोलता और अपना हाथ छुड़ा के चला जाता है। सारा उसको नम आंखों से जाता हुआ देख रही थी। सुहाना और दिव्या आपस में बातें कर रही थी। दिव्या सुहाना से बोली, तो तुमने क्या सोचा है, आगे क्या करना है? सुहाना, ये तुम मुझसे पूछ रही हो कि क्या करना है? दिव्या, हाँ कुछ तो सोचा होगा तुमने। सुहाना, हाँ बहुत कुछ सोचा है, जैसे उसने मेरा सब कुछ छीन लिया मैं भी उसका सब छीन लूंगी। उसको अपने पैसे, अपने रुतबे, अपनी शान और शोखत पर बहुत घमंड है ना। हर एक चीज़ छीन लूंगी उससे। दिव्या, तुमने समर को इस बारे में कुछ बताया? सुहाना, नहीं, पर मुझे डर है कहीं मेरे बारे में जानने के बाद वो मुझे छोड़ ना दे। मुझ जैसी लड़की के साथ कौन रहेगा? दिव्या, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो, वो तुमसे सच में प्यार करता है। सुहाना, प्यार अपनी जगह है पर है तो वो भी एक लड़का ना, कोई भी लड़का ऐसी लड़की के साथ क्यों रहेगा जिसकी बोली लग चुकी हो। दिव्या, तुम हमेशा नेगेटिव ही क्यों सोचती हो, एक बार उससे बात करके देखो। सुहाना, हाँ मैं जल्दी ही उसको सब बता दूंगी, उसके बाद उसका फैसला कि वो मेरे साथ रहना चाहता है भी कि नहीं। अगर उसने मुझे छोड़ दिया तो। दिव्या, ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम ना पहले से ही कुछ भी मत सोच लो और ऐसा भी कुछ नहीं हुआ है जिसकी वजह से वो तुमको छोड़ के जाए। सुहाना पर दिव्या पर वर कुछ नहीं, अच्छा सोचोगी तो अच्छा होगा समझी। सुहाना हमें अपनी गर्दन हिला देती है और दिव्या से बोलती है, अपना ध्यान रखना, मैं कल तुमसे मिलने आती हूँ। सुहाना दिव्या को बाय बोल के रूम से बाहर आ जाती है। समर उसका बाहर ही वेट कर रहा था। सुहाना उसके पास आके बोली चले, तो समर ओके बोल देता है और दोनों आश्रम से बाहर आने लगते हैं। सुहाना समर से पूछती है, सारा कहाँ है? तो समर उसको बताता है कि सारा को अपनी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी इसलिए वो पहले ही चली गई। सुहाना ओके बोलती है और कार में आके बैठ जाती है। थोड़ी देर में दोनों बंगले पर पहुंच जाते हैं। सुहाना सबसे पहले सारा के पास जाती है तो सारा ब्लैंकेट ओढ़े लेती थी। सुहाना उसके पास जाती है और सारा से बोलती है, सो रही हो क्या? सारा तुरंत ब्लैंकेट हटा के उठ के बैठ जाती है और सुहाना के गले लग के रोने लगती है। सुहाना उससे पूछती है, क्या हुआ तुमको, रो क्यों रही हो? तो सारा बात बदलते हुए बोली, हेड पेन हो रहा है। सुहाना उसको चुप कराते हुए बोली, तो इतनी सी बात पर रोते हैं क्या? सारा, वो आप लोग भी नहीं थे तो मुझे अकेला फील हो रहा था तो रोना आ गया।
सुहाना तो मुझे फ़ोन कर देती, मैं तुरंत आ जाती। सारा आपको अपनी दोस्त इतने टाइम बाद मिली तो मुझे लगा आपको परेशान ना करूं। सुहाना, इसमें परेशान करने वाली कौन सी बात है, अच्छा तुमने दवा ली? सारा ना में सिर हिला देती है तो सुहाना उससे बोलती है, गलत बात है ना। तो सारा बोलती है, अभी ले लूंगी। सुहाना सारा को दवा देती है और उससे बोलती है, तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए गर्म गर्म सूप लेकर आती हूँ, तुमको अच्छा फील होगा। सारा ओके बोल देती है तो सुहाना उसके लिए सूप लेने चली जाती है। थोड़ी देर में सुहाना सूप लेकर आती है और सारा को पीने को बोलती है। सुहाना सारा को सूप पिला के उसको आराम करने का बोल के बाहर आ जाती है। सुहाना के मन में बहुत सी चीज़ें चल रही थी, इसलिए वो बाहर गार्डन में आग के पास आके बैठ जाती है। वो आग को बड़े ध्यान से देख रही थी कि तभी समर भी उसके बगल में आके बैठ जाता है। समर उससे बोलता है, क्या हुआ, ऐसे क्यों उदास बैठी हो, जो बोलना हो तुम आराम से मुझसे बोल सकती हो। सुहाना समर की तरफ देखती है तो समर अपने गर्म हाथ उसके गाल पर रख देता है और बोलता है, मैं कभी तुमको छोड़ के नहीं जाऊंगा, अब बोलो क्या बोलना है तुमको। सुहाना समर को देख के बोलती है, आपको हमेशा कैसे पता चल जाता है कि मेरे मन में क्या चल रहा है। समर बिना किसी एक्सप्रेशन के बोला, तुम मुझसे अपनी कोई भी बात शेयर करती हो जो मैं तुमसे शेयर करूं। सुहाना फिर आग की तरफ देखने लगती है और एक लंबी सांस लेती है और बोलती है, मेरा जन्म पुणे में हुआ था, जन्म के समय ही मुझे मेरी माँ छोड़ के चली गई, शायद तभी से मेरी बुरी किस्मत शुरू हो गई थी। मेरी देख रेख करने के लिए पापा ने दाई माँ रख ली, वो बहुत प्यार करती थी मुझसे और दीदी से। पापा अपनी जॉब पर चले जाते थे और दीदी अपने स्कूल, और मैं दाई माँ के साथ रहती थी। जब मैं तीन साल की हुई तब दाई माँ को किसी वजह से अपने गांव जाना पड़ा, मैं उनको बहुत मिस करती थी। उनके बिना मैंने खाना खाना तक बंद कर दिया था, इसलिए पापा ने एक नई आंटी रख ली मेरे लिए। वो आंटी पापा और दीदी के जाने के बाद मुझे खाने को नहीं देती थी, मैं खाने को कुछ भी मांगती थी तो वो मुझे मारती थी। मैंने पापा को बोला कि आंटी अच्छी नहीं है, पर पापा को लगा कि मैं झूठ बोल रही हूँ, मुझे बस दाई माँ चाहिए, इसलिए पापा ने मेरी एक बात नहीं सुनी। ऐसे ही दिन निकलने लगे, उसकी वजह से मैंने बात करना कम कर दिया था। एक दिन पापा और दीदी के जाने के बाद एक अंकल घर पर आए, उन्होंने थोड़ी देर आंटी से बात की। फिर वो अंकल मुझे अपने साथ ले जाने लगे। मैंने उन्हें मना किया तो उन्होंने मुझे मारा और कार में ले जाके बंद कर दिया। मैं रोते रोते बेहोश हो गई थी।
जब मेरी आंख खुली तो मैं एक अंधेरे कमरे में बैठी थी। मैं मदद के लिए चिल्ला रही थी पर कोई भी मेरी मदद के लिए नहीं आया। कुछ समय बाद उस रूम का गेट ओपन हुआ और उन अंकल के साथ एक और आदमी अंदर आया। उस आदमी ने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा और उस अंकल के हाथ में नोटों की गड्डी रख के चले गए। वो अंकल मेरे पास आए और मुझसे बोले, तू तो इतनी सुंदर है, तेरे तो और अच्छे दाम मिलेंगे, पर अभी इससे ही काम चला लूँगा। मैंने उनसे मुझे छोड़ने को बोला, पर उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी और फिर से मुझे वहीं पर बंद करके चले गए। एक दिन बाद वो गेट फिर ओपन हुआ, पर इस बार मेरे सामने मेरे पापा थे। उन्होंने मुझे कैसे ढूंढा मुझे नहीं पता। पापा मेरे पास आए और मुझे गोद में उठा लिया और मुझसे माफ़ी मांगने लगे कि काश उन्होंने मेरी बात सुनी होती तो आज ये हादसा नहीं होता। उस हादसे का मेरे ऊपर बहुत असर हुआ था। मैंने बोलना, लोगों से मिलना सब बंद कर दिया था। पापा से मेरी ये हालत देखी नहीं जा रही थी। वो मुझे डॉक्टर के पास लेकर गए। डॉक्टर ने बोला माहौल चेंज करने की ज़रूरत है, कुछ समय बाद मैं ठीक हो जाऊंगी। फिर दीदी मुझे अपने साथ बाहर पार्क में खेलने के लिए ले जाने लगी, पर मैं वहाँ भी बैठी रहती थी। मुझे लोगों को देख के डर लगता था। वहाँ के लोग भी मुझे अलग नज़रों से देखते थे, सब अजीब अजीब बातें करते थे। एक दिन मैं बैठी थी, एक आंटी मेरे पास आके बैठ गई और दीदी से बोली कि डॉक्टर से मेरा टेस्ट करवा ले, कहीं मेरे साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ। उसके बाद से मैंने पार्क में भी जाना बंद कर दिया। दीदी को भी स्कूल में प्रॉब्लम आने लगी थी। उससे भी सब पूछते थे कि तुम्हारी बहन के साथ क्या हुआ है। वो भी परेशान होने लगी थी, इसलिए पापा ने डिसाइड किया कि वो हम दोनों को लेकर कहीं और चले जाएंगे, जहां हम लोगों को कोई ना जानता हो। पापा ने दीदी को हॉस्टल में डाल दिया और मुझे लेकर हैदराबाद चले गए। वहाँ भी मैं किसी से बात नहीं करती थी, इसलिए पापा मुझे माँ के जन्मदिन पर अनाथ आश्रम ले जाने लगे। पापा मुझे बाहर ही छोड़ के चले जाते थे ताकि मैं खुद अंदर जा सकूं, लोगों से बात करना सीख सकूं। पर मैं हमेशा जो मेरे हाथ में चीज़ें होती थी उससे अपना मुंह कावर करके अंदर जाती थी, इसलिए मुझे कोई देख नहीं पाता था। मुझे वहाँ पर अपने जैसे बच्चों के साथ बहुत अच्छा लगता था, कोई मुझे अलग नज़रों से नहीं देखता था। मैं थोड़ी बड़ी हुई तो पापा ने मेरा एडमिशन स्कूल में करवा दिया। मैं स्कूल भी किसी न किसी चीज़ से अपना मुंह कावर करके ही जाती थी, कभी रुमाल से तो कभी किसी और चीज़ से। मेरे अंदर लोगों की नज़रों का डर बैठ चुका था। मैं वहाँ भी किसी से बात नहीं करती थी। कुछ टीचर्स और बच्चों को मेरे ऊपर तरस आता था तो कुछ मेरा मजाक उड़ाया करते थे, पर मैं किसी से कुछ नहीं बोलती थी।
मेरे मार्क्स अच्छे आते थे इसलिए टीचर्स भी मुझे कुछ नहीं बोलते थे। साल ऐसे ही निकलने लगे, सब ठीक चल रहा था। मैं अपनी ऐसी लाइफ से खुश थी। स्कूल से घर, फिर माँ के जन्मदिन पर आश्रम जाना, बस यही थी मेरी जिंदगी। मैं क्लास नौ में थी, मुझे स्केच करना अच्छा लगता था। हमारे स्कूल में ड्राइंग के न्यू टीचर आए थे। वो मुझे अजीब नज़रों से देखते थे, उनको लगता था कि मैं गूंगी हूँ। मुझे उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। एक दिन मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा था, वो दर्द मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था, इसलिए मैं सीट पर अपना सिर रख लिया। पता नहीं मुझे कब नींद आई और मैं सो गई। कुछ समय बाद मुझे अपनी पीठ पर किसी का हाथ महसूस हुआ। जब मैंने अपनी आंखें खोली तो वही टीचर मेरे बगल में बैठे थे और क्लास में कोई नहीं था। मैं उसने दूर हो गई। मैं जैसे ही खड़ी हुई तो मेरे कपड़े खून से खराब थे। वो मुझे देख के बोले, तुम तो बड़ी हो गई, लगता है तुमको इस बारे में कुछ पता नहीं है, आओ मैं तुमको बता देता हूँ। मुझे उनकी बातें बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। मैं वहाँ से जाने लगी तो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था, वो मुझे ज़बरदस्ती अपनी तरफ खींच रहे थे। मैंने सीट पर रखा पेन उठाया और उनकी आंख में मार दिया और वहाँ से भाग गई। मैं सीधे घर आई और अपने आप को कमरे में बंद कर लिया। सबसे पहले मैं बाथरूम में गई और अपने आप को साफ करने लगी। मुझे अपने आप से ही घिन आ रही थी। शाम को पापा घर आए, उन्होंने मुझे आवाज़ दी पर मैं अपने रूम से बाहर नहीं आई। पापा ने डोर पर नोक किया तब भी मैंने डोर ओपन नहीं किया। पापा ने विंडो से मुझे देखा तो मैं बेड के किनारे अपना मुंह छुपा के बैठी थी। वो विंडो से अंदर आए और मेरे पास आने लगे, पर उनको देख के मेरी हालत और ख़राब होने लगी। मुझे अपने पापा से ही डर लग रहा था। उस टाइम मुझे पहली बार पैनिक अटैक आया था। पापा मुझे हॉस्पिटल लेकर गए, वहां मुझे बेहोशी का इंजेक्शन दिया गया। पापा ने दीदी को बुला लिया था। एक दिन बाद मुझे घर ले जाया गया। दीदी ने पापा से बोला पुलिस कंप्लेन करने के लिए, पर पापा ने मना कर दिया। उन्होंने बोला जब पुलिस मुझसे सवाल करेगी तब मैं कोई जवाब नहीं दे पाऊंगी, उल्टा मुझे ही और प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। दीदी और पापा के बीच बहुत बहस हुई। दीदी गुस्सा में घर छोड़ के चली गई। मैं धीरे धीरे नॉर्मल होने लगी, पर मैंने स्कूल जाने से मना कर दिया था। मैं घर से बिल्कुल बाहर नहीं निकलती थी। इसलिए फिर पापा मुझे नई जगह ले गए देहरादून। पापा ने ऐसी जगह घर लिया जहां पर बहुत कम लोग रहते थे। मुझे वहां पर अच्छा लगने लगा था। मैं अकेले रहती थी। कुछ दिन बाद दीदी भी हम लोगों के साथ आके रहने लगी। सब अच्छा चल रहा था।
फिर मेरी लाइफ में अक्षत भैया आए। वो दीदी के साथ ही जॉब करते थे। कुछ टाइम बाद उन्होंने और दीदी ने शादी कर ली। उनकी फैमिली की डेथ कार एक्सीडेंट में हो गई थी, इसलिए वो हम लोगों के साथ रहने लगे। वो बहुत अच्छे थे, वो मेरा ध्यान अपनी छोटी बहन की तरह रखते थे। उन्होंने मुझे समझाया कि सब लोग एक जैसे नहीं होते। उनके कहने पर ही मैंने डांस क्लास ज्वाइन की थी। डांस क्लास में मुझे दिव्या मिली, वो अनाथ थी फिर भी अपनी ज़िंदगी खुल के जीती थी। मैं भी उसके जैसी बनना चाहती थी। मेरी उसके साथ दोस्ती हो गई। दिव्या पढ़ने में अच्छी थी, इसलिए उसको अच्छे स्कूल में एडमिशन मिल गया था। मेरा भी एडमिशन फिर से स्कूल में हो गया था, पर अब मुझे इतना डर नहीं लगता था। सब ठीक चल रहा था मेरी लाइफ में। फिर दिव्या का स्कूल कैंपिंग के लिए जा रहा था। दिव्या भी मुझे ज़बरदस्ती ले गई। वहीं पर मुझे विकी मिला, उसने मेरे साथ बदतमीजी करने की कोशिश की। कैंपिंग से आने के बाद भी मेरी ज़िंदगी ठीक चल रही थी। मेरा बर्थडे था, मैं पहली बार अपना बर्थडे मनाने वाली थी। दीदी मेरे लिए केक बना रही थी कि उसको चक्कर आ गए। हम लोगों ने डॉक्टर को बुलाया तो उन्होंने बताया कि दीदी प्रेग्नेंट है। हम सब बहुत खुश थे। मैंने बाहर जाके डिनर करने को बोला तो सब हैरान थे, क्योंकि मैंने पहली बार बाहर जाने की बात बोली थी। सबने मेरी बात मान ली और हम सब लोग बाहर डिनर करने चले गए। अक्षत जीजू हम लोगों को एक बड़े से होटल ले गए डिनर के लिए। शायद यही सबसे बड़ी गलती थी मेरी, मुझे बाहर जाने के लिए बोलना ही नहीं चाहिए था।